अयोध्या के राजा दशरथ की तीन रानियां थीं, कौशल्या, कैकई, सुमित्रा। इन तीनों रानियों के चार पुत्र थे, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। चारों भाइयों में बेहद प्रेम था। चारों ने अपनी शिक्षा भी ग्रहण कर ली थी। तभी एक दिन अयोध्या में एक मुनि का आना हुआ और वो राम और लक्ष्मण को मिथिला ले गए, जहां सीता स्वयंवर हो रहा था। देश विदेश सभी राजा सीता स्वयंवर में आए थे, लेकिन मिथिला के राजा ने एक कठिन चुनौती रखी थी कि जो भी व्यक्ति शिव धनुष को तोड़ेगा उसी के साथ राजकुमारी सीता का विवाह होगा। एक एक कर सभी ने शिव धनुष तोड़ने का पूरा प्रयास किया, लेकिन वो धनुष तोड़ना तो दूर की बात है, वो धनुष उठा तक नहीं पाए।
अब आ रहे हैं अयोध्या के राजकुमार श्री राम।
राम धनुष उठाने के लिए आगे बढ़े और उन्होंने सहज भाव से शिव धनुष को प्रणाम किया और शिव धनुष को तोड़ दिया और उनका विवाह राजकुमारी सीता के साथ हो गया और वो उन्हें अयोध्या ले आए। एक दिन राजा दशरथ ने सभी को अपने दरबार में बुलाया।
पिताजी, यूं आपने अचानक हम सभी को ऐसे क्यों बुलाया? पुत्र राम, मेरा स्वास्थ्य अब ठीक नहीं रहता। पिछले कुछ दिनों से मेरी तबीयत ठीक नहीं रह रही, इसीलिए मैंने निर्णय लिया है कि अब से तुम राज्य संभालोगे और हमेशा राज्य की भलाई के लिए ही कार्य करोगे। पिताश्री, मैं आपके आदेशों का अवश्य पालन करूंगा।
सभी इस बात से बेहद खुश थे, लेकिन कैकई की प्रिय दासी को ये बात एक आंख नहीं भाई। वो चाहती थी कि राज सिंहासन पर कैकई का पुत्र भरत बैठे।
रानी कैकेयी, गजब हो गया।
क्या हुआ मंथरा, इतने शुभ अवसर पर तुम विलाप क्यों कर रही हो? देखो, चारों ओर खुशी का माहौल है।
रानी कौशल्या अपनी चाल में कामयाब हो गई और तुम खुश हो रही हो।
क्या बोल रही हो मंथरा? जीजी ने क्या कर दिया?
देखा नहीं, अब इस राज्य पर राम का राज होगा और तुम्हारे पुत्र उसके दास होंगे।
नहीं मंथरा, ऐसा नहीं है।
अच्छा, ऐसा नहीं है तो राजा ने भरत के होते हुए ये फैसला क्यों नहीं लिया? उसकी अनुपस्थिति में ही क्यों ये फैसला लिया? जरूर रानी कौशल्या ने ही कहा होगा, राजा दशरथ तुमसे अधिक प्यार करते हैं, इसलिए वो तुमसे जलती है।
तो मैं अब क्या करूं?
अगर तुम नहीं चाहती कि तुम्हारे पुत्र दास बनकर जिंदगी व्यतीत करे तो यही सही समय है। जाओ और राजा से अपने दोनों वरदान मांग लो जो उन्होंने विवाह के समय तुम्हें दिए थे।
कैकेयी को मंथरा की बात सही लगती है और वो राजा दशरथ के पास जाती है।
महाराज,
आओ केकई, क्या हुआ? परेशान क्यों हो?
महाराज, आपको याद है आपने विवाह से पूर्व मुझे दो वरदान मांगने को कहे थे। अब मैं वो दो वरदान मांगना चाहती हूँ।
अच्छा तो ठीक है, मांगो।
पहला वरदान, मैं चाहती हूँ कि राम को 14 वर्ष का वनवास हो, और दूसरा वरदान, मैं चाहती हूँ भरत इस राज सिंहासन पर बैठे।
ये क्या कह रही हो तुम? ऐसा नहीं हो सकता। मैं ये वरदान तुम्हें नहीं दे सकता।
अब आप अपने वचनों से मुकर नहीं सकते।
मजबूरन राजा दशरथ को कैकेयी की बात माननी पड़ती है और अपने पिता के आदेश को स्वीकार करके राम, लक्ष्मण और सीता के साथ वनवास चले गए। चलते चलते वो लोग चित्रकूट पहुंच गए और वहां के सुंदर वातावरण में वो राज का सारा सुख भूल गए। इधर राजा दशरथ की तबीयत और खराब रहने लगी और एक दिन उनका देहांत हो गया। भरत को जब इस बात का पता चला तो अयोध्या वापस आए और जब उन्हें अपनी माँ और मंथरा के षड्यंत्रों के बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने अपनी माँ को इस कृत्य के लिए क्षमा नहीं किया और अपने भाई राम को वापस लेने के लिए चित्रकूट पहुंच गए और अपने पिता के देहांत के बारे में बताया। अपने पिता के देहांत की खबर सुनकर राम भावुक हो गए। भरत ने राम से वापस आने के लिए कहा, लेकिन आदर्शवादी राम अपने पिता के वचनों का पालन करते हुए वहीं रहे और भरत को अपनी खड़ाऊ देकर वापस अयोध्या भेज दिया। और धीरे धीरे 10 वर्ष बीत गए। चलते चलते वो अगस्त्य मुनि के पास पहुंचे, जिन्होंने राम और लक्ष्मण को दिव्य अस्त्र दिए। इसके बाद तीनों पंचवटी पहुंचे और समय बीतता गया। 3 वर्ष और बीत गए।
ये इतना सुंदर व्यक्ति कौन है? ये कितना रूपवान है। चलो इसके पास जाती हूँ।
वो अपना रूप बदलकर राम के पास जाती है।
कौन हो तुम और इतने घने जंगल में क्या कर रहे हो? तुम दिखने में तो बहुत सुंदर हो।
देवी, मैं राजा दशरथ का पुत्र हूँ, लेकिन आप कौन हैं?
मैं इस वन की रानी हूँ, शूर्पणखा, और मैं तुमसे विवाह करना चाहती हूँ। मेरा प्रस्ताव स्वीकार करो।
देवी, मेरा विवाह तो हो चुका है और यह रही मेरी पत्नी। तुम विवाह की बात मेरे भाई लक्ष्मण से करो।
हाँ, ये भी बहुत सुंदर है।
देवी, आप तो मेरी माता के समान हैं, जैसे सीता माता, और वैसे भी तुम मुझे वैसी नहीं लगती जिसे देखकर मेरा मन मोहित हो जाए।
यह है मेरी पत्नी सीता।
क्या ये तुम्हारी पत्नी है जिसके लिए तुम दोनों ने मेरा प्रस्ताव ठुकरा दिया? मैं इसे मार डालूंगी।
इतना कहकर शूर्पणखा अपने असली रूप में आ जाती है और सीता पर हमला करने लगती है। तभी लक्ष्मण अपनी कुल्हाड़ी से उनकी नाक काट देते हैं और शूर्पणखा चिल्लाते हुए अपने भाई के पास भाग गई।
भैया, भैया, भैया!
क्या हुआ मेरी छोटी बहन को?
शूर्पणखा ने सारी बात रावण को बताई।
क्या ये सब उस अयोध्या के दुर्बल राजकुमार राम ने किया है?
हाँ भैया, ये वही है जिन्होंने आपका अपमान किया है, पूरी राक्षस जाति का अपमान किया है।
उन्होंने मेरी बहन का अपमान किया। मैं उन लोगों को छोड़ूंगा नहीं, उन लोगों को मौत के घाट उतरवाता हूं।
हाँ भैया, अगर मेरा बस चलता तो मैं उसकी पत्नी की सुंदरता ही उजाड़ देती।
क्या वो सच में इतनी सुंदर है?
भैया, वो बहुत सुंदर है। संसार में उसके जैसा सुंदर कोई नहीं। उसका रूप मानो किसी अप्सरा के समान है, जो सिर्फ तुम्हारे लिए ही है।
रावण ने शूर्पणखा की बात सुनकर एक योजना बनाई और अपने मामा मारीच को हिरण बनकर वन में जाने को कहा।
प्रभु, वो देखिए, हिरण कितना सुंदर है। आप उसे मेरे लिए पकड़कर ले आइए ना।
ठीक है सीते, अभी मैं उसे लाता हूँ। लक्ष्मण, तुम अपनी भाभी का ख्याल रखना।
ध्यान से जाना, ये कोई मायावी राक्षस भी हो सकता है।
ठीक है।
इतना कहकर राम उस हिरण के पीछे चले जाते हैं और कई बार उसे बाण मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो हर बार बच निकलता। ऐसे ही राम हिरण के पीछे भागते भागते कुटिया से दूर पहुंच गए और राम जी ने अपने दिव्य अस्त्रों का प्रयोग किया, जिससे हिरण घायल हो गया और अपने असली रूप में आ गया।
लक्ष्मण, सीता, मेरी सहायता करो। लक्ष्मण, सीता, मेरी सहायता करो।
लक्ष्मण, ये तो मेरे प्रभु की आवाज है।
जरूर मेरे स्वामी किसी संकट में है। जाओ लक्ष्मण, मेरे स्वामी के पास जाओ।
कुछ नहीं होगा, आप चिंता ना करें।
तुमने सुना नहीं, तुम्हारे भैया संकट में हैं। जाओ मेरे स्वामी के पास।
अगर आपका यही आदेश है तो ठीक है, मैं जा रहा हूँ।
इतना कहकर लक्ष्मण ने कुटिया के चारों तरफ एक लकीर खींच दी, जिसके अंदर कोई भी व्यक्ति प्रवेश नहीं कर सकता था।
माता सीता, आप इस रेखा के बाहर मत जाना।
इसके बाद लक्ष्मण राम के पास भागे भागे चले गए। इधर रावण एक सन्यासी का रूप धरकर सीता के पास आया।
भिक्षाम देहि, भिक्षाम देहि।
रुकिए, मैं अभी लाती हूँ। लीजिए भिक्षा।
रावण जैसे ही अंदर आने की कोशिश करता है, वैसे ही उस लकीर से एक चिंगारी उत्पन्न होती है।
अच्छा, मुझे ऐसा लगता है ये रेखा तुम्हारी सुरक्षा के लिए किसी ने खींची है। आओ इस रेखा को पार करके इधर आओ और भिक्षा दो।
नहीं, मैं ये रेखा पार नहीं कर सकती।
अगर तुमने इस सन्यासी को भोजन नहीं कराया तो तुम्हारे संपूर्ण कुल का नाश हो जाएगा।
ये बात सुनकर सीता कुटिया के बाहर गई और दूर से ही भिक्षा देने लगी। तभी रावण ने सीता को वशीभूत कर दिया और सीता मूर्छित होकर गिरने लगी। तभी रावण ने सीता को उस लकीर से बाहर खींच लिया और अपने पुष्पक विमान पर सीता को बैठा लिया।
बचाओ, मुझे बचाओ स्वामी, लक्ष्मण।
उधर राम ने जब लक्ष्मण को देखा तो वो चौंक गए।
लक्ष्मण, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने तुम्हें सीता के पास रहने को कहा था।
भैया, माता ने आपकी दर्द भरी आवाज सुनकर मुझे यहाँ भेजा।
जल्दी चलो, मुझे अनहोनी होने का आभास हो रहा है।
सीते, तुम मेरी हो, तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। <laughs>
स्वामी, स्वामी बचाओ मुझे। लक्ष्मण भैया बचाओ मुझे।
सीता माँ चिल्लाती रहती हैं, लेकिन रावण रुकता नहीं है। तभी सीता माता की आवाज जटायु सुनता है और वो सीता माता को बचाने के लिए जाता है।
रावण, छोड़ दे इस अबला नारी को, इतना अत्याचारी मत बन दुष्ट रावण।
अब एक तुच्छ सा पक्षी मुझे रोकेगा। <laughs>
जटायु सीता माता को बचाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन रावण जटायु के पंख काट देता है, जिससे जटायु आसमान से जमीन पर गिर जाता है।
और रावण वहां से सीता को लेकर निकल जाता है। इधर जब राम लक्ष्मण सीता को कुटिया में नहीं पाते, वो सीता की खोज में निकल जाते हैं। तभी उन्हें रास्ते में जटायु मिलता है।
आपकी यह हालत किसने की? ये सब कैसे हुआ?
मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं सीता को उस दुष्ट पापी रावण से नहीं बचा पाया। मैंने उन्हें बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उस दुष्ट पापी ने मेरे पंखों को काट दिया। मुझे माफ़ कर दीजिए। वो दुष्ट रावण सीता को पता नहीं कहाँ ले गया।
श्री राम जटायु से उनकी इस तरह से सीता की सहायता करने का धन्यवाद करते हैं और श्री राम की गोद में जटायु की मृत्यु हो जाती है। रावण सीता को लंका ले जाता है। इधर राम लक्ष्मण सीता को वन वन ढूंढते रहते हैं। तभी उन्हें एक राक्षस मिलता है। वो उन दोनों को पकड़ने ही वाला होता है कि तभी लक्ष्मण जी उसके हाथ काट देते हैं। वो राक्षस राम को अपने बारे में बताता है कि वो श्राप के कारण राक्षस बन गया था। आप मेरा sanskar कर दें तो मैं मुक्त हो जाऊंगा। श्री राम उसका अंतिम sanskar कर देते हैं तो वहां दानु गर्दभ प्रकट हो जाते हैं और उन्हें सुग्रीव से मिलने के लिए कहते हैं। राम और लक्ष्मण दोनों भाई माता सीता की खोज के लिए सुग्रीव से मिलने के लिए निकल पड़ते हैं और जब वो ऋषिमुख पर्वत के समीप पहुंच जाते हैं तो सुग्रीव के गुप्तचर उन्हें एक बारे में खबर देते हैं। सुग्रीव उन्हें बाली के भेजे हुए गुप्तचर समझ बैठते हैं और हनुमान जी को उन्हें पकड़ने के लिए भेजते हैं। तब हनुमान जी एक ब्राह्मण का रूप धारण कर श्री राम लक्ष्मण के पास जाते हैं।
कौन हैं आप दोनों? यहाँ किस प्रयोजन से आए हैं?
पहले आप बताइए, आप कौन हैं जो इस घने जंगल में घूम रहे हैं?
देखने में तो आप दोनों किसी अच्छे कुल के जान पड़ते हैं।
ये क्या, हमारे प्रश्न के उत्तर में एक और प्रश्न?
लक्ष्मण रुको। हे ब्राह्मण, हमें ऋष्यमूक पर्वत जाना है।
ऋषिमुख पर्वत पर आपको किसके पास जाना है? क्योंकि बहुत सालों से इस मार्ग पर किसी का आना नहीं हुआ।
भैया रहने दीजिए, ये तो बस प्रश्न पे प्रश्न किए जा रहे हैं। हम स्वयं ही ऋषिमुख पर्वत पर जाने का मार्ग खोज लेंगे। चलिए।
रुको लक्ष्मण, देखा नहीं तुमने इन्हें? ये ज्ञाता है, इनसे मेल करना हमारे हित में होगा।
अच्छा तो ठीक है, आप करिए इनसे मेल।
आपको ऋषिमुख पर्वत पर किस काम से जाना है?
हमें महाबली सुग्रीव से मिलना है।
महाराज सुग्रीव किसी से नहीं मिलते,
ये बात आप कैसे जानते हैं?
क्योंकि मैं उनका कुल पुरोहित हूँ।
अच्छा, तो आप हमें उनके मंत्री हनुमान जी से ही मिला दीजिए।
पहले आप अपना वास्तविक परिचय दीजिए, मैं अभी हनुमान को बुला लूंगा।
मैं महाराज दशरथ का पुत्र लक्ष्मण हूँ और ये मेरे बड़े भैया श्री राम।
मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं आपको पहचान नहीं पाया।
इसके बाद दोनों एक दूसरे को गले लगा लेते हैं और हनुमान श्री राम और लक्ष्मण को अपने कंधे पर बैठाकर सुग्रीव के पास ले जाते हैं, जहां उन्हें सुग्रीव, जामवंत, नल और नील मिलते हैं।
ये गहने आपको कहाँ से मिले? ये तो मेरी सीता के गहने हैं। ये कर्णफूल, ये मुद्रिका, ये साड़ी का टुकड़ा, ये सब उसी के हैं।
हम पांचों उस दिन पर्वत पर बैठे थे, तभी हमने देखा कि राक्षस एक स्त्री का हरण कर कर ले जा रहा था। वो देवी सहायता के लिए चिल्ला रही थी। जब उन्होंने हमें देखा तो एक पोटली में अपने आभूषण बांध के फेंक दिए।
वो राक्षस मेरी सीता को कहाँ ले जा रहा था?
वो माता सीता को दक्षिण की ओर लेकर गया था और इससे ज्यादा हम कुछ नहीं जानते।
श्री राम सीता के आभूषणों को देखकर भावुक हो जाते हैं। फिर थोड़ी देर बाद अपने आप को संभालते हुए वो सुग्रीव से उनके भाई बाली के बारे में पूछते हैं। सुग्रीव अपने भाई के बारे में बताते हैं कि किस तरह बाली ने उनका राजपाट और उनकी पत्नी को छीना। सुग्रीव की बातें सुन श्री राम उन्हें उनका राजपाट वापस करने का वादा करते हैं और सुग्रीव को बाली से युद्ध करने के लिए भेजते हैं,
बाली, बाहर आओ, कहाँ छिपे बैठे हो तुम?
जिसके बाद सुग्रीव को उसका सारा राजपाट वापस मिल गया और सुग्रीव ने सीता माता की खोज के लिए अपनी पूरी वानर सेना को एकत्रित किया।
क्या आप सभी मेरी सहायता करेंगे सीता माता को खोजने में?
हाँ, हम सभी आपकी सहायता करेंगे।
सुग्रीव ने सारी वानर सेना को सीता माता की खोज के लिए भेज दिया।
हनुमान, अंगद, जामवंत, नल और नील, आप इन सभी में सर्वश्रेष्ठ हैं, इसलिए आप सब एक साथ दक्षिण की ओर जाइए। उस ओर सीता माता के मिलने की सबसे ज्यादा संभावना है। लेकिन याद रखें, सिर्फ एक महीना ही आप सभी के पास है।
हम विश्वास दिलाते हैं महाराज, हम सीता माता को खोज कर ही वापस लौटेंगे। लेकिन अगर हमें सीता माता मिली तो हम पहचानेंगे कैसे?
ये लो मेरी मुद्रिका, अब तुम्हें सीता मिले तब उसे ये अंगूठी दिखाना, वो आपको मेरा मित्र ही समझेगी।
जैसी आज्ञा।
इसके बाद हनुमान, अंगद, जामवंत, नल और नील माता सीता की खोज में निकल गए और एक महीने से ज्यादा समय हो गया, लेकिन हनुमान, अंगद, जामवंत, नल और नील वापस नहीं लौटे।
एक महीना पूरा बीत गया है, लेकिन अभी तक हनुमान और उनके साथी वापस नहीं आए।
चिंता मत करो, उन्हें आने में समय लग रहा है। इसके पीछे जरूर कोई कारण है।
इधर हनुमान, अंगद, जामवंत, नल और नील आगे बढ़ रहे थे। तभी उन्हें समुद्र के किनारे एक गिद्ध मिला।
आप कौन हैं?
मैं संपाति हूँ।
क्या आप जटायु के बारे में जानते हैं?
जटायु? तुम जटायु को कैसे जानते हो? वो मेरा छोटा भाई है।
जामवंत संपाति को बताते हैं कि किस तरह से उनके भाई की रावण ने हत्या कर दी।
क्या उस दुष्ट रावण ने मेरे भाई को मार दिया? मेरे भाई जटायु, अगर मुझे पता होता उस दुष्ट रावण ने मेरे भाई को मार दिया तो मैं उसके उसी समय प्राण ले लेता जब वो किसी नारी का हरण करके लंका ले जा रहा है।
जरूर वो देवी सीता ही होंगी।
ये लंका कहाँ है?
इस समुद्र के उस तरफ एक द्वीप है जहाँ उस दुष्ट रावण की सोने की लंका है।
लंका तक जाने का मार्ग क्या है?
लंका तक जाने का बस यही एक मार्ग है, तुम्हें इस समुद्र से होकर ही लंका जाना होगा।
धन्यवाद महानुभाव।
इसके बाद संपाति वहां से चला जाता है।
हम सब कैसे इस समुद्र को पार करेंगे? मैं तो बूढ़ा हो चुका हूँ, अब मैं तो इस समुद्र को पार नहीं कर सकता। अब हनुमान ही हैं जो इस समुद्र को पार कर सकता है। उठो हनुमान उठो, दिखा दो तुम कितने शक्तिशाली हो। श्री राम का काम तुम्हारे ही कंधों पर टिका हुआ है। तुम बचपन में इतने बलवान थे कि तुमने सूर्य को निगल लिया था।
चिंता मत करो साथियों, मैं सीता माता को ढूंढ कर ही वापस लौटूंगा।
पवन पुत्र हनुमान की जय, हनुमान की जय।
इतना कहकर हनुमान उड़ते हुए समुद्र पार करने लगे। तभी उन्हें एक राक्षसी मिली।
आप कौन हैं और मेरा मार्ग क्यों रोक रही हैं?
मैं सुरसा हूँ, मैं तुम्हें खाना चाहती हूँ। मुझे अपनी भूख शांत करनी है।
लेकिन मैं अभी आपका भोजन नहीं बन सकता। अभी मैं अपने प्रभु का काम करने जा रहा हूँ।
तुम्हें मेरी भूख शांत करनी ही होगी। तुम्हें मेरे मुंह में आना ही होगा। मुझे ब्रह्मा का वरदान है, जो भी इस मार्ग से आगे जाएगा उसे पहले मेरे मुंह में जाना होगा।
ठीक है माता, अपना मुंह खोलिए।
सुरसा अपना मुंह खोलती है। हनुमान सुरसा के मुंह के अंदर जाते हैं और वापस आ जाते हैं।
लीजिए माता, मैंने आपकी इच्छा पूरी कर दी।
हनुमान की चतुराई देख वो राक्षसी उन्हें जाने देती है। वो आगे की तरफ बढ़ने लगते हैं। तभी
मैं आगे क्यों नहीं जा पा रहा? कौन है जिसने मेरा मार्ग रोकने की कोशिश की है? सामने आओ।
तभी उनके सामने सिंहिका नाम की राक्षसी आती है और हनुमान को अपने मुंह में डाल लेती है। हनुमान जी अपने गदे से उसका वध कर देते हैं और समुद्र पार कर लंका पहुंच जाते हैं।
इतनी देर हो गई सीता माता को खोजते हुए, ना जाने उस दुष्ट रावण ने उन्हें कहाँ छुपा रखा है।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
इस राक्षस कुल में कौन है जो मेरे प्रभु श्री राम का नाम ले रहा है? जरा देखूं तो।
हनुमान एक सन्यासी का भेष धरकर उस ओर जाते हैं जहां से वो आवाज आ रही थी।
श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम।
आप कौन हैं जो इस राक्षस कुल में आकर राम नाम लेने का साहस कर रहे हैं?
मैं तो आकाश मार्ग से गुजर रहा था, तभी मैंने अपने प्रभु का नाम सुना तो आ गया। मैं तो बाहर का हूँ, लेकिन आप तो इसी कुल के हैं, तब भी आप प्रभु श्री राम का नाम जप रहे हैं।
क्यों, राक्षस कुल के लोगों को राम नाम लेने का अधिकार नहीं है?
मैंने तो ऐसा नहीं कहा। प्रभु राम का नाम लेने का अधिकार हर किसी को है, चाहे वो पशु पक्षी कोई भी हो। आप ये बताएं, आप कौन हैं?
मैं महाराज रावण का छोटा भाई विभीषण हूँ और प्रभु राम का भक्त हूँ।
अगर आप प्रभु श्री राम के भक्त हैं तो अवश्य माता सीता के बारे में जानते होंगे।
पहले आप अपना वास्तविक परिचय दीजिए।
मैं श्री राम भक्त हनुमान हूँ और सीता माता की खोज में यहाँ आया हूँ। क्या आप जानते हैं माता सीता कहाँ मिलेंगी?
विभीषण हनुमान को बताते हैं कि रावण ने सीता को अशोक वाटिका में छुपा रखा है। हनुमान विभीषण का धन्यवाद करते हैं और एक छोटे से वानर का रूप धरकर अशोक वाटिका जाते हैं, जहां सीता माता एक पेड़ के नीचे बैठी थी और उनके चारों ओर राक्षसी पहरा दे रही थी। हनुमान उसी पेड़ पर चढ़ जाते हैं और इंतजार करने लग जाते हैं। तभी वहां पर रावण आता है।
सीते, तुम कब तक अपनी जिंदगी उस वनवासी के इंतजार में गुजारोगी? अब तुम मुझे अपने पति के रूप में स्वीकार करो और मेरी महारानी बन जाओ।
चुप कर दुष्ट रावण, मेरे स्वामी जरूर आएंगे।
लंका में एक परिंदा भी मेरी इजाजत के बिना पर नहीं मार सकता। वो सन्यासी क्या चीज है? इस बात पर विचार करो और मेरी पटरानी बन जाओ।
ये सब कहकर रावण वहां से चला गया। इधर सारी राक्षसी सेना भी चली गई और मौका देखकर हनुमान अपने वास्तविक रूप में माता सीता के पास आ गए।
प्रणाम माता, मेरा नमन स्वीकार करें।
तुम कौन हो?
माता, मैं प्रभु श्री राम का दूत अंजनी पुत्र हनुमान हूँ। ये मुद्रिका प्रभु ने आपको देने के लिए दी है।
तुम मेरे स्वामी के भेजे हुए दूत हो। कैसे हैं मेरे स्वामी?
प्रभु राम आपको बहुत याद करते हैं।
हनुमान सीता को पूरी बात बताते हैं और उन्हें अपने साथ चलने के लिए कहते हैं।
मैं चाहती हूँ मेरे स्वामी ही मुझे लेने आए और दुष्ट रावण को उसके पापों की सजा दें। ये लो मेरा चूड़ामणि, मेरे प्रभु को दे देना।
ठीक है माता, मैंने कल से कुछ नहीं खाया। क्या मैं यहाँ से थोड़े से फल खा सकता हूँ?
ठीक है पुत्र, खा लो।
हनुमान जी फल खाने के बहाने से अशोक वाटिका को पूरी तरह से तहस नहस करने लगते हैं। जब इस बात का पता रावण को चलता है तो वो हनुमान को बंदी बनाकर लाने के लिए कहते हैं। तब हनुमान को पकड़कर लंका ले जाया जाता है।
महाराज देखिए, मैं आपके शत्रु को पकड़ लाया।
ये तो एक वानर है। क्या इस तुच्छ वानर ने हमारी अशोक वाटिका को नष्ट कर दिया?
पिताश्री, ये कोई ऐसा वैसा बानर नहीं, ये मायावी प्रतीत होता है। एक बार तो मैं इससे परास्त होने लगा, तब मैंने ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करके इस वानर को बंदी बनाया।
क्या इस वानर को बंदी बनाने के लिए तुम्हें ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करना पड़ा? कौन हो तुम? क्या तुम्हें इंद्र ने भेजा है?
मैं पवन पुत्र हनुमान हूँ और मैं प्रभु श्री राम का दूत हूँ। जिनकी पत्नी को तुम छल से हर लाए हो, उन्हीं माता सीता का पता लगाने और तुमसे मिलने आया हूँ।
क्या तेरा ये दुस्साहस कि तू मेरी लंका में आया, वो भी उस वनवासी का दूत बनकर? सैनिकों, वध कर दो इसका।
लंकापति, ये राज नियम के विरुद्ध है। किसी भी दूत का वध करना आपको शोभा नहीं देता।
पिताश्री, आप इसे ऐसी सजा दीजिए कि जब ये राम के पास पहुंचे तो इसे अपनी गलती का एहसास हो। मैं तो ये कहता हूं कि इसकी पूंछ को ही जला देते हैं, और जब ये अपनी जली हुई पूंछ के साथ राम के पास पहुंचेगा तब उस वनवासी को अपनी गलती का एहसास हो जाएगा।
जाओ सैनिकों और इसकी पूंछ में आग लगा दो।
जैसे ही सैनिक हनुमान जी की पूंछ में आग लगाने के लिए जाते हैं, तभी तभी हनुमान जी अपनी पूंछ को बड़ा करते जाते हैं और सैनिक पूंछ पर कपड़ा लगाते लगाते थक जाते हैं और आग लगा देते हैं। हनुमान अपनी पूंछ छोटी करते हैं और पूरी लंका जलाने लगते हैं।
आप सब कहाँ थे? भाभी का कुछ पता चला?
हाँ, मैं माता सीता से मिलकर ही आ रहा हूँ।
क्या सच में हनुमान तुम मेरी सीता से मिलकर आ रहे हो? कैसी है मेरी सीता? वो ठीक तो है ना?
हाँ प्रभु, उन्होंने ये चूड़ामणि आपको देने के लिए ही कहा है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि आप उन्हें लेने के लिए जाएं और उस दुष्ट रावण का वध करें। वो दिन रात आपके आने की राह देखती हैं।
फिर तो हमें जल्दी ही अपनी सेना को तैयार करना होगा और लंका की ओर निकलना होगा।
हाँ मित्र, तुम सही कह रहे हो।
जाओ हनुमान, सभी को एकत्रित करो।
हनुमान सभी को एकत्रित करते हैं।
धन्यवाद, आप सब मेरी सहायता करने के लिए यहाँ पर एकत्रित हुए हो। मैं इससे बहुत प्रसन्न हूँ। लेकिन क्या आप जानते हैं, इस कार्य को करने में बहुत बाधाएं आएंगी। जिसको इस युद्ध में नहीं जाना वो ना जाए।
मैं और मेरी सेना हम सब आपके साथ हैं।
श्री राम जी जब सीता माता की खोज में लंका के किनारे पहुंच जाते हैं तो वहां रास्ते में विशाल समुद्र उनका मार्ग रोक लेता है।
हे महासागर, तुम्हें अपनी विशालता पर बहुत घमंड है ना? मैंने तुम्हें रास्ता देने की प्रार्थना की, लेकिन तुमने मुझे रास्ता नहीं दिया। संसार ने आज तक राम की कृपा देखी है, राम का कोप नहीं देखा। मैं अपने इस तीर से इस पूरे समुद्र का जल सुखा दूंगा।
राम जैसे ही तीर चलाने वाले होते हैं, वैसे ही समुद्र देवता उनके सामने आ जाते हैं।
क्षमा करें प्रभु, मुझे क्षमा करें।
समुद्र देव अपनी गलती की माफी मांगते हैं और नल और नील के बारे में बताते हैं। इसके बाद सारी वानर सेना पत्थरों में राम नाम लिख के समुद्र में फेंकने लगते हैं और राम सेतु का निर्माण करते हैं। इसके बाद राम पूरी वानर सेना के साथ लंका पहुंचते हैं। इधर जब रावण को पता चला कि विभीषण राम भक्त है, तो वो भी विभीषण को अपने महल से निकाल देता है। उधर जब रावण को पता चला कि राम अपनी सेना के साथ लंका पहुंच चुके हैं,
सारे सैनिकों की आपातकालीन बैठक बुलाओ, सारे राक्षसों को बुलाओ।
रावण अपने सैनिकों के साथ युद्ध को लेकर चर्चा करने लगता है। इधर सीता को भी पता चल चुका होता है कि राम लंका आ गए हैं। हे भगवान, मेरे प्रभु की रक्षा करना। इधर विभीषण राम को रावण के सैनिकों और भाइयों के बारे में बताते हैं।
प्रभु, रावण के पास एक से बढ़कर एक योद्धा है। मेघनाथ, कुंभकर्ण सब बहुत शक्तिशाली हैं।
लेकिन उसके पास भालू और बंदर की शक्ति नहीं है।
महाराज, मेरा मानना है कि हमें युद्ध से पहले रावण को चेतावनी जरूर देनी चाहिए।
हाँ सुग्रीव, तुम सही कह रहे हो। अंगद, जाओ और रावण को चेतावनी दो।
अंगद लंका जाता है।
रावण, मुझे प्रभु राम ने भेजा है। अभी भी तेरे पास समय है, तू सीता माता को वापस कर दे और अपनी गलती की माफी मांग ले, वरना तेरा अंत निश्चित है।
अब वानर राक्षसों से युद्ध करेंगे? जा और बोल अपने राम से कि वो रावण के सामने भी बच्चा है। <laughs>
तुझे अपनी शक्ति पर इतना घमंड है रावण, इस पूरी सभा में है कोई इतना शक्तिशाली जो मेरा पैर उठाकर दिखा सके?
सारी सभा के लोग एक एक करके प्रयास करते हैं, लेकिन कोई भी अंगद का बाल बांका नहीं कर पाए।
ठहरो।
रावण अंगद का पैर हिलाने के लिए आगे आता है, जिस पर अंगद अपने पैर हटा लेता है।
मेरे पैर मत पकड़ दुष्ट रावण, मेरे प्रभु के पैर पकड़, वो ही तुझे जीवन दान दे सकते हैं।
इतना कहकर अंगद वापस आ जाते हैं,
प्रभु राम, रावण युद्ध ही चाहता है।
ठीक है फिर।
जिसके बाद दोनों सेनाओं के बीच युद्ध शुरू हो जाता है।
इधर मंदोदरी रावण को समझाती है।
महाराज, आप राम को सीता वापस लौटा दीजिए, वरना इस युद्ध का परिणाम बहुत गलत होगा। जब एक वानर इस पूरी लंका को जलाकर चला गया, अब तो पूरी वानर सेना है। आप ये विचार छोड़ दीजिए।
यह सोने की लंका देख रही हो रानी, ये सब मेरा है और सीता मेरी है और सीता मेरा आत्मसम्मान है और रावण अपना आत्मसम्मान किसी को नहीं दे सकता, किसी को भी नहीं।
इधर राम कल के युद्ध की तैयारी में लगे हुए थे।
क्या हुआ मित्र?
मेरे गुप्तचरों ने बताया कि कल के युद्ध में रावण कुंभकर्ण को भेजने वाला है।
कहाँ है वो वनवासी? मुझे उस वनवासी का रक्त चाहिए।
कुंभकर्ण के मरने पर मेघनाद रणभूमि में आता है और राम पर नागपाश से वार करता है। वो नागपाश लक्ष्मण अपने ऊपर ले लेता है।
मेरे भाई लक्ष्मण, ये क्या किया तुमने? मेरे होते हुए तुम मृत्यु की ओर नहीं जा सकते, ये नहीं हो सकता।
अभी भी समय है, अभी भी लक्ष्मण के प्राण बचाए जा सकते हैं। हिमालय में एक बूटी पाई जाती है, मृत संजीवनी। अगर वो मिल जाए तो लक्ष्मण के प्राण बचाए जा सकते हैं, लेकिन हमारे पास सूर्योदय तक ही समय है।
कौन लाएगा अब संजीवनी बूटी?
ये काम बस हनुमान ही कर सकते हैं। जाओ हनुमान। ये क्या हनुमान, तुम्हें खाली एक संजीवनी बूटी लाने को कहा था, तुम तो पूरा पर्वत ही ले आए।
महाराज, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था, इसलिए मैं पूरा पर्वत ही उठा लाया।
इधर रावण सीता के पास जाता है।
मैंने तुम्हें 1 वर्ष का समय दिया था, अब उसे पूरा होने में बस 4 दिन रह गए हैं।
इधर इंद्रजीत अपनी विजय को पक्का करने के लिए निकुंभला माता की पूजा करने के लिए अपने गुप्त स्थान पर जाता है, जिसका पता किसी को भी नहीं था। लेकिन विभीषण श्री राम को इंद्रजीत की इस यज्ञ और निकुंभला माता की पूजा के बारे में बता देता है और लक्ष्मण से कहता है कि हमें इंद्रजीत से अभी युद्ध करने जाना होगा। यदि उसने अपनी पूजा पूर्ण कर ली तो उसे हराना नामुमकिन हो जाएगा।
मैं ये यज्ञ सफल नहीं होने दूंगा।
इसके बाद लक्ष्मण उस स्थान पर जाते हैं जहां इंद्रजीत यज्ञ कर रहा होता है और लक्ष्मण इंद्रजीत के साथ युद्ध करने लगते हैं।
मेरे पुत्र इंद्रजीत, नहीं, मेरे पुत्र, तुम ऐसे नहीं जा सकते।
रावण को अपने पुत्र इंद्रजीत के वध से बहुत क्षति पहुंचती है, लेकिन वो फिर भी हार नहीं मानता और अगले दिन युद्ध के मैदान में जाता है।
देखो भैया, आखिर रावण आ ही गया।
अब तो मेरे हाथों से नहीं बच पाएगा राम। आज का यह दिन आखिरी दिन होगा। <laughs>
राम रावण को मारने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन वो उसे मार नहीं पाते।
प्रभु, रावण को ब्रह्मा का वरदान है, उसकी नाभि में अमृत है, आप इसकी नाभि पर मारिए।
जिसके बाद राम रावण की नाभि पर बाण चलाते हैं। रावण मारा जाता है, युद्ध समाप्त हो जाता है, बुराई पर अच्छाई की जीत होती है। सीता लक्ष्मण के साथ अयोध्या आ जाते हैं। प्रभु राम के लौटने पर अयोध्या वासियों ने इसे एक उत्सव के रूप में मनाया और दीप जलाए। उस रात संसार की पहली दीपावली मनाई गई थी, क्योंकि इस दिन श्री राम अयोध्या आए थे और अयोध्या का कार्यभार संभाला था और तब से लेकर आज तक दीपावली पर्व को मनाया जाता है।